Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही इफेक्टिव होम फेशियल शेयर कर रही हूँ। इसके लिए आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, सभी चीज़ें आपको आपके किचन में मिल जाने वाली हैं। जी हाँ, मैं बात करने वाली हूँ Tomato facial की। जिस तरीके से मैं आपको ये फेशियल करना बताऊंगी, अगर आपने इस तरीके से ये फेशियल किया तो आपको 2 बार में ही इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। टमाटर में होता है विटामिन सी, जो कि हमारी ओपन पोर्स को बंद करके हमारी स्किन को ऑयल फ्री बनाता है और हमारी स्किन में चमक लाता है। फेशियल में सबसे पहले स्टेप हमारा क्लींजिंग का है। उसके लिए मैंने आलू को घिसकर उसका रस निकाल लिया है। आलू के रस को चेहरे पर लगाने से हमारे चेहरे के जितने भी दाग धब्बे होते हैं वो धीरे धीरे हल्के होने लगते हैं और चेहरे पर एक अलग ही निखार आने लगता है। और साथ ही जितने भी डार्क सर्कल होते हैं वो भी धीरे धीरे कम होने लगते हैं। तो मैं इस तरह से इसकी फेस पर, पूरे फेस पर अच्छे से मसाज कर रही हूँ। उसके बाद लगभग 5 मिनट से 7 मिनट इसकी मसाज करूँगी और उसके बाद कॉटन की हेल्प से इसे रिमूव करूँगी। इस फेशियल को आप हफ्ते में कम से कम 2 बार करें तो आपको इसका बेहतरीन रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। दूसरा स्टेप हमारा आता है स्क्रब। तो इसके लिए हमें लेना है थोड़ा सा टमाटर का रस लेना है और हमें लेना है चावल, जिसको मैंने थोड़ी देर भिगो कर और मिक्सर में पीस लिया है। और तीसरा हमें चाहिए यहाँ पे थोड़ा सा बादाम। मैंने यहाँ पे बादाम को घिस लिया है। अब मैं तीनों ही चीज़ों को मिक्स करके अब इससे फेस पर अपनी स्क्रब करूंगी। बादाम को मैंने इसलिए लिया है यहाँ पर क्योंकि बादाम हमारे फेस को एंटी एजिंग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और साथ ही सनटैन जितना भी हो जाता है हमारे फेस पर उसे भी दूर करने में हेल्प करता है। चावलों को मैंने इसलिए लिया है क्योंकि चावल में वो कुछ इस तरह की प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि हमारे फेस को पर रंग निखारने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अब मैं इस पूरे फेस पर इस तरह से स्क्रब कर रही हूँ ताकि जितनी भी डेड सेल्स हैं वो सब क्लीन हो जाएं। और बहुत ही सॉफ्ट हाथों से हमें इसे करना है। हम जितनी भी होममेड चीज़ें इस्तेमाल करते हैं अपने फेस पर वो असर ज़रूर दिखाती हैं, चाहे तो देर से ही दिखाएं, इसलिए हफ्ते में 2 बार इसे ज़रूर ट्राई करें। 3 से 4 मिनट की मसाज के बाद मैंने फेस को अपने साफ पानी से धो लिया है। अब तीसरा स्टेप आता है हमारा मसाजिंग का। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ टमाटर के स्लाइस लिए हैं और मैंने लिया है अपना NY का ये फेस सीरम लिया है और मैं इन्हीं स्लाइस पर 2-3 ड्रॉप इसकी इस तरह से डालकर पूरे फेस पर मसाज करूंगी। फेस मसाज करने से हम बहुत ही रिलैक्स महसूस करते हैं और हम साथ ही हमारा रंग भी धीरे धीरे साफ होने लगता है। 5 से 7 मिनट इसकी हमें मसाज करनी है अच्छे से। उसके बाद इसे 5 मिनट और ऐसे ही लगा रहने दें। उसके बाद फेस धोने के बाद हमें अपने अगले स्टेप की तरफ बढ़ना है।
फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक भी करें। साथ ही साथ इसे आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो लास्ट हमारा स्टेप आता है फेस पैक का। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है टमाटर का रस और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर दही ली है और लिया है बेसन। और अपने फेस के अकॉर्डिंग इसे हमें ले लेना है, जितना भी आपको लगाना है ये जितनी भी आपको नीड है। तो मैं एक एक चम्मच या अपने फेस के अकॉर्डिंग मैं इसे ले रही हूँ और तीनों को मिक्स करके मैं अपने फेस पर इसे लगा दूंगी। फेस पैक हमारे चेहरे को, फेस को टाइट करने का काम करता है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं पूरे फेस पर लगा लूँगी और पूरे फेस पर और नेक पर भी लगा सकते हैं आप इसको, चाहे तो फुल बॉडी पर भी लगा सकते हैं इस पैक को। आपको इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है। उसके बाद में इसे कम से कम 10 मिनट रखने के बाद जब ये सूख जाएगा तो इसे हमें फेस वॉश कर लेना है। आज के लिए बस इतना ही। अब मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।